इनिंग की पहली गेंड का सामना करते हुए नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए बोलर को अपनी लाइन एंड लेंद सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदा रही है दोने बल्ले बाजो के बीच ये बड़िया रणिंग अद्भुत रणिंग ये तो चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में पॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रणिंग अब पता नहीं भाईया ये गिंद कहा जाएगी और दूसरे शोर पे भी तेज गिंद बास को ही लाया जा रहा है ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है सुमर्ब बल्ली का बढ़या कनेक्शन और गेंद कह इस सीधा हवाय यात्रपर बहुत लाए मैं नज़र आ रहे हैं गेंद से तो बचके ही रहें बनले बॉस अ करि लाए यात्रपर चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दुट्विकेट्स जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा एसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वाह क्या बात है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेंबाजी करनी होगी यहाँ गैप में खेल दिया है यहाँ और ये चार रन फील्डिंग में परिवर्तन ये एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेंड कहां मारेंगे शांदार को डेंड सीधे बाउंडरी लाइन की तरफ चाती हुई बहुती बढ़िया ताल मेल दोनों बल्लेबाजों के बीच एक महतरपूर्ण पारी बैटिंग टीम के लिए दर्शक यहाँ बाउंडरी की आस लगाए बैठे हैं बहुत उच्साहित नजाकत से खेला एक रन के लिए बहुती आक्रामक फील्ड लगा रखी है विकेट की तलाश में ये एक बहुती अच्छी रन नीती हो सकती है इनके तो बल्ले से सिर्फ चोके और छके ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंट कहां मारेंगे हवा में उठा दिया है और ये च्छे रन कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे क्या रोमांचक मैच चल रहा है दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे है उठा के खेल दिया है खुपसूरत शॉट और ये सीधा बाउंडरी के पार पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं ये इसलिए अब पॉइंट पे फील्डर मौजूद बहुती बड़िया तालमेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स बॉल सीधा फील्डर के हाथ में तोई रन नहीं गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाजी कर रहे हैं पिच पे कर्मा गर्मी बल्लेवाज और गेंदबाज के बीच बहस चल रही है कप्तान को परिस्थिती संभालनी होगी इनकी धीमी गति की गेंद से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पार यहीं समाप्स हो सकती है प्राइब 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 लंबा भी था बल्ले के बीच और बीच से था शेत रक्षन में तब्दीली एक बार मारा है क्या वो दुबारा मार पाएंगे कर्णा प्राहार बल्लेबास का शेरान बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सठीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर मौझूद बल्लेबास को अपनी ड्राइब संभाल के खेलनी होगी बड्राइब गजेए अब दुबाजी अब ते लिए अट्राइब लगाया अब कर्णा लिए अची बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्लेबास काफी तेज दौर लगाई है पहले रन के लिए यहाँ हमेशा दूसरे रन की तलाश में यहाँ दोनों बल्ले बास बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए गेंद को जानी दिया शौर्ट पिच बोलिंग खेलने में डिक्कत हो सकती है इस पिच पर थोड़ी सी ताल मेल में गडबड थी यहाँ और अब तो भगवान ही बचाए बोलर ने तो बल्ले बास को वापसी का रास्ता दिखा दिया कैच आउट हो जाओ, बोल्ड हो जाओ, लेकिन रनाउट कभी मत होना अक्सर देखा गया है कि रनाउट मैच की परिस्तिती बदल देती है बहुत ही अच्छा अर्दशा तक, काफी दिनों से ये फॉर्म में नहीं चल रहे थे पर आज ये बहुत अच्छा महसूस कर रहे होंगे बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए खराब शॉर्ट सेलेक्शन, बिल्कुल समझ नहीं पाए गेंद को और ये अप्सिमम, गेंद जाएगी बाउन्डरी के उपर से और डे कर जाएगी सिक्स जब फुल फ्लो में खेलते हैं, तब इनकी बल्ले बाजी देखने लाइक होती है अब पता नहीं भाईया, ये गिंद कहा जाएगी अच्छा शॉट लेकिन सिंगल ही मिलेगा कवर पे फील्डर तैननाथ किये हैं कैप्टन ने और लेकिन बल्ले से लगते ही चार रंते थे ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म फिस लाइफ वाह क्या बात है पूरी तरह मिस किया वहाँ बैटिंग पावर प्ले की समापती कप्तान अब दो से ज्यादा फील्डर्स इनर सरकल के बाहर लगा सकते हैं सीधा फील्डर के पास बल्ले बास सरलता से खेल पा रहे हैं इस चॉट को इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहाँ इस फील्ड के साथ बल्ले बाजों को स्ट्राइक रोटेट करने में आसानी होनी चाहिए इसकी कामना नहीं कर रहे थे बड़ी अगेंद बाजी आत्म विश्वास भरी अपी लेकन अंपायर ने नकारा इस फील्डर है कवर पर कि अधी उत्तम गेंद काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में थी गेंद वो वेहतरीन गेंद बाजी बल्लेबास को परिशानी में डालते हुए गेंद बाज ने डीप एक्ट्रा कवर पर भी एक फील्डर लगा है बहुत ही खराब रणिंग बिट्वीन द विकेट्स जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं ये क्या लगता है आपको कितने चक्चे मारेंगे इस ओवर में खेला तो ये बढ़िया है लेकिन अंधरूनी फील्डर को मात नहीं दे पाए कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फील्ड प्लेस्मेंट्स लगाए हैं आज यहां बढ़िया शॉर्ट बस सिंगल मिलेगा यहां नजार कट से खेला एक रन के लिए सिंगल लिया परले बाज स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं बिल्कुल चक्मा खा गए हैं वहां रवे बढ़ानी की कोशिश है इन बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी हो गी बहुत ही बढ़िया शॉर्ट बहुत ही बड़ा शिक्स जाने जाते हैं यह बल्ले बास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉम में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है चलिए देखते हैं कि अगली गेंस टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बहुती बढ़ी अताल मेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स खेल दिया है गाप में और ये एक राण लेकिन अंपायर का इशारा नाट आउट रचनात्मक शॉट खेला ये रन के लिए दौन लगाई यहाद दूसरे की प्राप्ति होगी खुद कुशी करने के तमन्ना थी यहाँ पे खराब रनिंग बहुती अच्छी रन नी थी यहाँ बल्लिबास को देखते हुए एक्स्ट्र कवर पे फिल्डर लगाया है जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं ये क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में पहली बॉल पे आउट हो गए बहुती बड़िया गेंद और बहुती बदकिस्मत बल्ले बास बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए या जवाब शॉट एक पल में लगा के गेंद बल्ले से लगी और दूसरे ही पल में बाउंडरी के उस पार चार रण बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्ले बास नजाकत से खेला एक रण के लिए झाले बापटछी बट्विए झाटिंग थिग्ट्यूिए प्लाइड शॉट अजौस्य टे मिट्वल्ट Chi बहटएट ळश्य बढग je ओगेड़्े बविक्याज ओंदिए अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट्ट लेने की कोशिश होगी यहाँ इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ हवा में उठा दिया है और यह छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे बल्ले बाज ने गेन बाजी को सधारन बना दिया है चलिए देख सूजबूच और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ बढ़िया शॉट अगर तेज दोड़िंग तो दो रन मिल सकते हैं यहाँ बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच यहाँ तो नाक के नीचे से एक रन चुरा लिया बास बल्ले बाज हमेशा रन चुराने के लिए तयार रहते हैं बढ़िया रनिंग दो बल्ले बाजों की विकेट के बीच वो बहतरीन गेंद बाजी बल्ले बाज को परिशानी में डालते हुए मेहतरीन गेंद बाल बाल बचे बल्ले बाज और ये चार रन खूपसूरत तक्रीक का प्रदर्शन अब पता नहीं भाईया ये गिंद कहा जाएगी स्लॉग ओवर्स के लिए विकेट बचा के रखना बड़ा जरूरी होता है आसानी से दो रन ले सकते हैं यहां पर बल्ले बाज बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन द विकेट्स ये देखो बल्ले बाज का रौदर रूरूर्स उसे मालूम है कि गेंद का क्या हश्र करना है फील्ड में बदलाओ बहुत लै में नजर आ रहे है ये लगा हवाई शॉर्ट सूर्थी से लगाया केस गती के गेंद बास वापस आते हुए ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी कर्णा ब्ले बास का चेरान जबर्दस्त बल्ले बाजी का परदर्शन इन दोनों खिलाडियां द्वारा अपनी टीम को एक सुद्रिड स्थिती में लाते हुए बल्ले बाज ने गेंद बाजी को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा अच्छी तरीके से खेला आसानी से दो रन मिल सकते हैं बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहाँ बहुत ही अच्छा अर्दशतक काफी दिनों से ये फॉर्म में नहीं चल रहे थे पर आज ये बहुत अच्छा महसूस कर रहे होंगे चल ये देखते हैं के अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बहुत ही बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे के जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्ले बास बॉलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां कप्तान ने अतिरिक सुरक्षा के लिए डी पॉइंट लगाया है उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बेतरीन चौका बहुत अमदा यह तो रीपले में और भी बहतर लग रहा है फील्ड में बदलाव यह एक ऐसे बल्ले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे फीडलर के बाजू से रंग चुरा लिए इन्होंने बहुत ही जोड़दार अपीर लेकिन अमपायर के इशारा नॉट आउट स्पिनर्स के खिलाफ काफी आक्रमक रवईया अपनाया है इन्होंने बल्ले बाज ने इस गेन के पड़ा भी और जड़ा भी लगाया चक्का तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे उटा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई संदेह नहीं था कि ये छे रन है क्या कहने इनके जबरदस प्लेयर का एक शांदार अर्ध शतक सिंगल्स रोखने के लिए पॉइंट फील्ड आई जगा पर बहुत अच्छे रनिंग बत्वीन देविकेट्स पिनर्स के खिलाफ कवी आक्रमक रवयय अपनाया है इन्होंने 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 पर्षनिये श्ट इस आक्रमक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेनबाजी करनी होगी यहां सिंगल लिया बल्ले बाज स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं फील्ड के हिसाब से गेंदबाजी करनी होगी यहां रन रेट को नियंतरन मिल लाने के लिए पहुती बड़िया पिच रही है यह शुरुआत में गेंदबाज को मदद जरूर मिली लेकिन अब बल्ले बाजी के लिए एक दम अनुकूल है अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए अंतिम ओवरों में बल्ले बाजी टीम को विकेट जरूर हाथ में रखनी चाहिए अब बल्ले बाज पूरे नियंतरन में थे वहां चलिए देखते हैं कि अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बॉल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान बड़े चोकनने रहते हैं अपनी फील्ड प्लेस्मेंट्स को लेकर सीधा फील्डर के पास बनले बास सरलता से खेल पा रहे हैं इस चोट को कवर पे फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने इन्हें खेलते देख लगता है कि पेस बोलिंग जादा असानी से खेल लेते हैं ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां मानों सिर्फ चोको और चको में ही दिल्चेस्पी रखते हैं बहुत लैं में नजर आ रहे हैं बढ़िया रणिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच बढ़िया रणिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच अब आत्मों बश्वास भरी अपी लेकन अंपायर ने नकारा रणिंग बिट्वें दो विकेट बहुत ही उंदर रहे हैं दोनों बल्ले बाजों के बीच ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका जबर्दस्त बल्ले बाजी का परदर्शन इन दोनों खिलाडियां द्वारा अपनी टीम को एक सुद्रिड स्थिती में लाते हुए सिंगल्स रोकने के लिए पॉइंट फील्डर जगा पर अच्छा शोट लेकिन सिंगल ही मिलेगा बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपाइर नॉट आउट देते हुए ये बढ़िया रनिंग अद्भूत रनिंग गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाज ही कर रहे हैं चुरा लिया है एक रन बड़िया रनिंग बिट्वीन दे विकेट्स बल्लेवास को बांद कर रखने के लिए फिल्लिंग के मताबिक गेंदबाजी करनी चाहिए अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया गया है नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाजी कर रहे हैं और ये शॉट बस एक रन ही निकाल पाए लेकिन अमपायर का इशारा नाट आउट अच्छा शॉट लेकिन सिंगल ही मिलेगा इनकी धीमी गति की गेंद से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्स हो सकती है बल्लेबास पूरी तरह से चुप गए बढ़िया बोलिंग खतरना गेंद और सीधा बल्लेबास के शरीप पे लगी ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सठीक रखनी होगी बहुती कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अम्पायर नॉट आउट देते हुए बल्लेबास पिछली गेंद पे बड़े अनकम्फटिबल लगे गेंद बास अच्छी लाइ में दिख रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चलिए देखते हैं बहुती कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अम्पायर नॉट आउट देते हुए बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां ये शॉट खेलने की लगता है अपनी एकाग्रता खो बैठे कवर पे फील्डर तैननाथ किये हैं कैप्टन ने एज और कोई नुकसान नहीं बहुती बढ़िया फील्डिंग ऐसी फील्डिंग से टीम का आत्मबल बढ़ता रहेगा बहुत अच्छी रॉनिग बट्वीन दे विकेट्स अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया गया है बोलर अपने पसंदीद अच्छोर से गेंद बाजी करते हुए इनकी धीमी गति की गेंद से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्स हो सकती है अच्छे राज अच्छे एच्छे लाज दीरे फार्म में आ रहे हैं बन्ले बाज यहां दर्शक यहां बाउंडरी की आस लगाए बैठे हैं बहुत उत्साहित ओ अति उत्तम गेंद इस पारी की आखरी गेंद आती हुई इनिंग्स की समापती सलामी बल्ले बाजों को जल्दी पैडप करके जल्दी वापस क्रीज पर उतरना होगा हम आपके सामने फिर से फील्दिंग टीम को शुरवाती जटके हमें यहां अच्छा चल्ये चलते हैं बल्ले बाज तयार है इस पारी की पहली गेंद खेलने के लिए इस आकरामक फील्द के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहां गैप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्दर वहां मौझूद ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्लेबाज को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है बल्लेबाज नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार उन्दा शॉट लाजवाब प्लेस्मेंट फील्डर तो वहां दर्शक बने रहे गए खूप शॉट लगाया बल्लेबाज ने जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरिट एंड होगा बल्लेबाज निश्चित रूप से दो रन ले सकते हैं ये तो चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बहुत ही अलग किसम की फिल्ड लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्लेबास बहुत किसमत रहे हैं वहां बॉल सीधा फिल्डर के हाथ में बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए पॉजिटिव फिल्ड प्लेस्मेंट लगाई है बोलर और कप्तान ने खुबसूर अकिन बाजी और पहाती बढ़िया लीग बढ़िया लीग मुश्किल में पड़ते अगर वो खिलने की कोशिश करते हुए खुबसूर अकिन बाजी और पहाती बढ़िया लीग दूसरी ओवर की शुरुआत यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है यह बहुती कठिन फिल्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी गैप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फिल्डर वहां मौझूद सीधा फिल्डर के पास बल्ले बाज सरलता से खेल पा रहे हैं इस चॉट को कवर पे फिल्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए बढ़िया रणिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच बदकिसमत रहे हैं वहां बाल सीधा फिल्डर के हाथ में गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाज ही कर रहे हैं बाल सीधा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं और दूसरे छोर पे भी तेज गेंद बाज को ही लाया जा रहा है स्लिप्स लगा दिये हैं यहाँ इनकी बाहर निकलती हुई गेंद से तो बचके ही रहे बल्ले बास जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहाँ बॉलर की और अंपायर नॉट आउट देते हुए धीमी गेंद का अच्छा उपयोग कर सकते हैं स्पिच पे अच्छा शोरा गेंद बास दोरा बज़त्रीन दिश्ट सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फील्ड प्लेस्मेंट्स लगाए हैं आज यहाँ बल्ले बास को पता है कि कौन सी गेंद खेली है और कौन सी नहीं अच्छा शोर्ट था ये पर गेंद इंसाइड सर्कल को पार नहीं कर पाई तेज गेंद बास वापस आते हुए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरण के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहाँ बल्ले बास ने अपने हैं अंदाज में इस गेंद को जाने दिया स्लिप्स लगा दिये हैं यहाँ इनकी बाहर निकलती हुई गेंद से तो बचके ही रहे बल्ले बास फील्ड लगा रखी थी ऐसे ही शॉट के लिए और बल्ले बास सीधा फील्डर को कैश दे बैठे बहुत ही अच्छी रण नीती बॉलर की बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बोल्ड ट्रिकेट में केंद की आक्रमक बल्ले बासी से जाने जाते हैं ये बड़ी अलीव बल्ले बास की गेंद बास अपने पसंदीदा छोड से गेंद बासी कर रहे है गैप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्डर वहां मौझूद शॉर्ट पिच बोलिंग खेलने में दिक्कत हो सकती है इस पिच पर सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कवर पे फील्डर तैननाद किये हैं कैप्टन ने हाँ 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 बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे गेंदबास अपने पसंदीदा छोर से गेंदबास ही कर रहे हैं बल्ले बास नाकाम्याब रोहे शॉट खेलने में और गेंग सीधा फील्डर के हाथ में पूरी तरह चुके वहां गेंद को वो बिलकुल भी पड़ नहीं पाय थे बल्ले बास अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए खेला तो यह बढ़िया है लेकिन अंदरूनी फील्डर को मात नहीं दे पाए यह स्पिनर्स के सामने विक्राल रुपधारन कर लेते हैं अच्छा शोट लेकिन सिंगल ही मिलेगा बहुत ही अच्छी थाल मेल दोनों बल्ले वासों के बीच में बढ़िया राणिंग यजडि विक्राइट्स बैटिंग पावर प्ले की समापती कप्तान अब दो से ज्यादा फील्डर्स इनर सरकल के बाहर लगा सकते हैं ये गेंद फिर से डालने पड़ेगी वाइड बॉल ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सठीक रखनी होगी अमपायर का इशारा नो बॉल फील्डर है कवर पर उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका क्या इनके तरकश में से एक और चौका निकल सकता है चलिए देखते हैं सिंगल लिया बल्ले बास स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं बहुत ही कॉंफिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए जब जाधा फील्डर्स बाउंडरी की रक्षा कर रहे हो न तो बल्ले बास को सिंगल्स तोफ़े के रूप में मिलते हैं गैप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्डर वहां मौझूद सीधा फील्ड के हाथ में कोई रन नहीं गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाज ही कर रहे हैं नजाकत से खेला एक रन के लिए बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नौट आउट देते हुए बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां स्लिप्स अपनी जगे पर तैनार उंदा कप्तानी का मुझारा ची बॉल और एक बहतरीन लीव स्पिनर से खिलाफ काफी आकरमक रविया अपनाया है इन्होंने ची बॉल और एक बहतरीन लीव बल्ले बाजो फूद फोड़ी तेजी से रन बनाने होंगे यहां और ये चार रन खूपसूरत तक्नीक का ब्रदर्शन अब बहुत लैया में नजर आने अब बाज को पूरी तरह पता है कि उनका आफ स्टम कहा है खेला तो ये बढ़िया है लेकिन अंदरूनी फील्डर को मात नहीं दे पाए कप्तान की फील्ड प्लेसमेंट्स काबिले तारीव रही है अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां बोलर ने तो बल्ले बाज को वापसी का रास्ता दिखा दिया बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए बल्ले बाज ने अपने ही अंदाज में इस गेन को जाने दिया बॉल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बाज को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया सीधा फील्डर के पास बल्ले बाज सरलता से खेल पा रहे हैं इस शॉट को अच्छा शॉट था यह पर गेंद इंसाइड सर्कल को पार नहीं कर पाई बोलिंग में बदलाफ तेज गेंद बास का आगमन कमाल का शॉट दो रन बिल सकते हैं रणिंग बिट्वीन दो वेकेट्स बहुत युम्दा रहे हैं दोने बल्ले बाजो के बीच फील्डर है कवर पर अच्छा शॉट लेकिन सिंग्ल ही मिलेगा बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई किये है फ़ास पोलर्स की इनोंने हैलारान तेजी से लेते हुए इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्वीन दविकेट्स रही है कि मानों ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोख सकता एक एक एक्ष्ट्रा रन चुराने से बहुत ही अच्छी थाल मेल तोनों बल्लेवास की बीच में बड़ी आरानिंग इट्वीन दविकेट्स ये स्पिनर्स के सामने विक्राल रुपधारन कर लेते हैं गैप में खेल दिया है क्या ये दो रन ले सकते हैं यहां ये तो चीत है कि रफ़तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहां बढ़िया रनिंग दोनों बल्लेवास की विकेट के बीच इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां चुरा लिया है एक बढ़िया रनिंग बिट्रीन दोनों बल्लेवास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है गैप में खेलने का प्रयास लेकिन फील्डर मिले वहां पास बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए सीधा फील्डर के पास बल्लेवास सरलता से खेल पा रहे हैं इस चौट को यह है जो बाउंडरी से इश्ट फरमाते हैं यह बात विपक्षीटिंग को बखू भी मालूम है गेंद को जाने दिया स्कोर बोर को चलाए मान रटने के लिए इनको कोई हल निकालना ही होगा नजाकत से खेला एक रन के लिए अब एक एक दो दो रन से नहीं चलेगा थोड़े चौके चक के लगाओ वरना रिकॉइड रन रेट तो चड़ती ही जाएगी दो रन का कॉल अब थोड़ा बल्ला गुमाओ मेरे भाई एक और दो रन से तो मैच नहीं चीतोगे खेल दिया है गाप में और ये एक रन कि तैयारी करते हुए ये वाइड होगी भाईया चलिए दुबारा डालिए गेंद एक दो रन से यहां गेंदबास को कोई अपत्ती नहीं होनी चाहिए क्यूंकि अब तो वो भी जानते हैं कि जब तक चौके चके न जाएं ये मैच उनकी पकड़ से बाहर नहीं जा सकता कवर पे फील्डर तैननात किये हैं कैप्टन ने बहुत ही बड़िया शॉट फोट ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है बहुत लै में नजर आ रहे हैं जोरदार अपील और अमपायर को एक पल नहीं लगा उंगली उठाते हुए आउट नजदी की मामला हो सकता है यहां बहुत ही बड़ी अपील की थी और मुझे तो लगता है के रिव्यू जरूर लेंगे I'm checking for another ball fair delivery no problem I can see anything के सीचिंपंखी झुजी जा को बाली है प्शवचिप कर देये है ? विक जाओंगी फिस्ट हिट इसाती है घरी को नहीं से सकते हैं ये सबाविक फेसेशन और ये येट वर्भा है वहती नीराश लगे हैं वोल्लेबाद नहीं गेन खेलने के लिए पूरी तरह तयार कि अवर में खेल दिया है और गैप में भी जाजन बल्ले बास पूरे नियंग द्रण में थे वहाँ बोलर्स को अपनी लाइन का ध्यान रखना होगा यह सही ढंग से नहीं खेला है और फील्लर पकड़ लेंगे इसको गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाज ही कर रहे हैं अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए आत्म विश्वास भरी अपील लेकें अंपायर ने ना का रहा अब थोड़ा बल्ला गुमाओ मेरे भाई एक और दो रन से तो मैच नहीं चीतोगे बहुत ये बड़िया धंग से खेला सिंगल के लिए बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नॉट आउट देते हुए बोलर को अपनी लाइन एन लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बॉल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कवर पे फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाजी कर रहे हैं खेला तो यह बढ़िया है लेकिन अंदरूनी फील्डर को मात नहीं दे पाए कप्तान की फील्ड प्लेस्मेंट काबिले तारीफ रही है गेंद बाजों को ज्यादा दिक्कत नहीं होगी ऐसे सिंगल्स देने में बाल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं अभी तक का खेल देखके लग रहा है कि ये पिच दोनों बाटिंग और बोलिंग के लिए परियाप्त है बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां बहुत अच्छी रनिंग बिट्वीन दे विकेट लेने की कोशिश होगी बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बलेबास को देखते हुए कवर्स पर फिल्डर लगा दिया है दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों न हो इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे क्या शॉट लगा रहा है बल्लेबास ने सारे फिल्डर बस गेंद को दर्शकों के बीच जाते हुए देख सकते हैं इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहा मारेंगे बल्लेबास पिछली गेंद पे बड़े अनकॉंफटिबल लगे बही अगेंद लाइम मिस जज कर बैठे बल्लेबास बल्लेबास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए तेज का राना शाट चार्ण के लिए तेज गेंद बास को लाया गया है दूसरे छोड से चुरा लिया है एक रन बड़िया रनिंग बिट्वीन दे विकेट्स बहुत ही बड़िया तालमेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रनिंग बिट्वीन दे विकेट्स इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरण के साथ गेनबाजी करनी होगी यहाँ उठा के खेल दिया है, गैप में गई और यह बैतरीन चौका बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहाँ लेकिन थोड़ा समल के ले में है, बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है, कहीं उसे गवा न बैठे क्या इनके तरकश में से एक और चौका निकल सकता है, चलिए देखते हैं बड़िया कैच, सुरक्षित हातों में बल्लेबास पवेलेन की ओर जाते हुए, हताश, निराश, उदास बहुत ही आकरामक बल्लेबास है ये विश्व क्रिकेट में बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्लेबास बल्लेबास की अच्छी कोशिश पर बॉल सीधा फील्डर के हाथ में तेज गेंदबास को लाया गया है दूसरे छोड से बल्लेबास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए सीधा फील्डर के पास बल्लेबास सरलता से खेल पा रहे हैं इस चौट को कवर पे फील्डर तैनात किये हैं कैप्टन ने हाथ में खेल दिया है और जैप में भी आज़न बल्लेबास पूरे नियंद रन में थे वहां इनको बैटिंग करते देखना दर्शियन यह है अब पता नहीं भाईया यह गिंद कहा जाएगी नजाकत से खेल दिया है सिंगल के विए गेंद बास अपने पसंदीदा छोर से गेंद बास ही कर रहे हैं अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां पर बोलर को अपनी लाइन एन लेंद सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बहुत अच्छी रणिंग बिट्वीन दे विकेट्स बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नॉट आउट देते हुए ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है सिंगल लिया बल्ले बास स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं पहती जोड़ार अपील लेकिन अंपायर का इशारा नॉट आउट यह शॉट गया हवा में और गैपने भी गया यह शॉट तो रीप्ले में देखकर और भी अच्छा लग रहा है बदकिसमत रहे हैं वहाँ बॉल सीधा फील्डर के हाथ में गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाज ही कर रहे हैं बॉल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं स्पिनर को लाया गया अटैक में देखते हैं स्पिच से कितना लाब उठाते हैं क्या मैच देखने मिल रहा है हमें यहाँ दर्शक इस मैच का पूरा लुफ तठा रहे हैं फील्डर के बाजू से रंच रालिये इन्होंने बहुत ही जोरदार अपीर लेकिन अमपायर का इशारा नौट आउट ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है गेंदबास अपने पसंदीदा छोर से गेंदबास ही कर रहे हैं हमाँ खेल दिया है और ड्याप में भी जा रॉन बल्लेबास पूरे नियमत रण में थे वहाँ बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्लेबास अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने शांदार शोट देन सीधे बाउंडरी लाइन की तरफ चाती हुई अजबत प्रधरशन फिल इस दॉरा अजबत प्रधरशन फिल्डिक साइड़ा अच्छान लगाए थे और गयाँ अपना कम भुबी Let's congratulate our man of the match and catch him for a few words